कुछ ऐसे factors की बात करते हैं, जो की rate of evaporation को affect करते हैं, for example, surface area, बई, जितना surface area होगा, evaporation का जो rate है, वो उतना बड़े का न, एक cup में पानी ले लो, और एक plate में पानी ले लो, जल्दी कौन सुखेगा? Plate का पानी, क्यों? क्योंकि plate का जो surface area है, वो कैसा है, जादा है, तो आप बोल सकते हो कि, पानी का जादा surface कैसा है, exposed है, तो जितना जादा surface area exposed होगा, normal, you know, हमारी surrounding air में, तो उतना जल्दी आप बोल सकते हो कि evaporation होगा, the rate of evaporation increases on increasing the surface area of the liquid, जैसे कि, you know, कई बार होता है कि first पे पानी गिर जाता है, उसको जाकर कि हमें साफ करने की जर्वत नहीं बढ़ दी है, वो अपने आप सूख जाता है, क्यों सूख जाता है? ऐसा तो नहीं है कि पानी को हमने जाके boil किया है, जो फर्ष पे गिरा है, नहीं, वो अपने आप सूख जाता है, क्यों? evaporation होता है, ना? Temperature, भई हमारे आसपास की जो surrounding air है, उसमें भी क्या होती ही? थोड़ी बहुत हीट होती ही है, और इस थोड़ी बहुत हीट एनरजी से ही क्या होता है? फर्ष पे पड़ा वो जो पानी है, वो अपने आप वेपर्स में चेंज हो जाता है. Now, temperature, the rate of evaporation increases with increase in temperature. अगर हमने temperature बढ़ा दिया, तो evaporation बढ़ेगा ना कि नहीं बढ़ेगा? क्यों? temperature को increase करने से होगा क्या? liquid के जो particles है ना, उनकी kinetic energy और increase हो जाएगी. therefore, they can more easily overcome the forces of attraction of neighboring particles on the surface of the liquid and hence can more easily get converted into vapors. जितना temperature बढ़ा होगे, उतनी kinetic energy बढ़ेगी, liquid के particles की, और जितनी energy बढ़ गई, उतनी ही आसानी से वो क्या करेंगे? attractive forces को overcome करेंगे और उतनी ही आसानी से vapors में change हो जाएगे. इसके बाद में humidity. decrease in the humidity increases the rate of evaporation. देखो, humidity का मतलब क्या होता है? कि हमारे आसपास की जो air है न, उसमें water vapors की amount का present होना. मला हमारे आसपास की जो air है न, उसमें water vapors का present होना. अगर water vapors का जो amount है, हमारे surrounding air में जादा है, इसका मतलब क्या? कि हवा में नमी है. अक्सर बारिश के बाद में आपने सुना होगा कि बहुत ही humidity हो रही है. इसका मतलब क्या? कि हमारे आसपास की जो हवा है, उसमें water vapors का जो amount है, वो बढ़ चुका है. हवा, आप बोल सकते हो कि नम हो गई है, नमी आ गई है हवा में. Air around us can hold only certain definite amount of water vapors at a particular temperature. एक particular temperature पे हमारे आसपास की जो air होती है, वो एक specific definite amount की water vapors को ही पकड़ के रख सकती है. In case, the humidity of air is already high, the amount of water vapors in the air is already high. जब हवा में नमी होती है, तो हवा में already water vapors क्या होती है? उनका जो amount है, वो already कैसा होता है? जादा ही होता है. जब water vapors हवा में ज़्यादा रहेगी, तब ही तो हम बोलेंगे कि हवा नम है, हवा में नमी है. In that case, it can hold only little more amount of water vapors to reach that optimum level. अब क्या होगा, already जब हवा में क्या है नमी है, तो अब जो liquid होगा आपके पास, उस liquid की केवल कुछ ही vapors को surrounding air क्या कर पाएगी? क्यों? क्योंकि surrounding air में already water vapors है, आप जो आपके पास liquid है, जिसको कि आप evaporate करवाना चाहते हो, तो उस liquid की केवल कुछ ही vapors को surrounding air क्या कर पाएगी? एककमोडेट कर पाएगी, जदा नहीं कर पाएगी, जदा नहीं कर पाएगी, इसका मतलब क्या? कि evaporation का rate कम है, तो अगर हवा में नमी होती है, तो rate of evaporation क्या होता है? कम हो जाता है, तो वह हमारे कपड़े कैसे सूखते हैं? कपड़ों में जो भी पानी होता है, वो पानी भाप में जो है न उर जाता है, अब जब बारिश का मौसम होता है, तो बारिश के मौसम में अल्रेडी हवा में क्या है? नमी है, water vapors हैं, तो हमारे कपड़ों में जो पानी होगा न, उसकी जो water vapors बनेंगी, तो उन water vapors को, जादा water vapors को surrounding की air accommodate नहीं कर पाएगी, इसलिए rate of evaporation कम हो जाएगा, यहने कि जो कपड़े होंगे न आपके, उनका जो पानी है वो जल्दी नहीं सूखेगा, rate कम हो इसका मतलब क्या, कि कपड़े भी जल्दी नहीं सूखेंगे, लेकिन अगर हम बात करते हैं कि इसकी dry और hot किसी weather की, जहाँ पे हम बोल रहे हैं कि आसपास की जो air है, उसमें water vapors का जो amount है, वो कैसा है, कम है, तो कपड़ों में जो भी पानी होगा, वो पानी भाप बन की और सभी की सभी vapors को जो air है, वो अपने अंदर ले लेगी, तो rate of evaporation क्या हो जाएगा, यहाँ पर जादा हो जाएगा, इसका मतलब जो कपड़े हैं वो जादा जल्दी सूख जाएगे, इसके अलावा, windy day में आप बोल सकते हो कि कपड़े जो है, जादा जल्दी सूखते ह क्यों, wind speed का क्या relation होता है, क्या effect पड़ता है, an increase in the wind speed increases the rate of evaporation, हवा की अगर गती जादा है, तो rate of evaporation भी क्या होगा, बढ़ेगा, क्यों, the reason being that with increase in wind speed, the particles of water move away with this wind, thereby decreasing the water vapors in the surrounding, हुआ क्या, कि जैसे कि यहाँ पर आपके पास क्या है, आपका liquid है, उसकी क्या है, वेपर्स है अब यह वेपर्स कहां है, यह वेपर्स हम बोल रहे हैं कि इस हवा में है, अब हुआ क्या, इस liquid से vapors बनी, यह वेपर्स कहां गई, हवा में गई, हवा चल रही थी, तो यह वाली जो हवा है, जिसमें कि यह वाले वेपर्स हैं, आपके liquid के, यह हवा अब कहां चुकी है, य इसके जगह पे हम बोल रहे हैं कि एक दूसरी लेयर आ गई है हवा की इसे हवा में हम बोल रहे हैं कि वेपर्स बहुत कम हैं तो होगा क्या आपके पास जो लिक्विड है उसकी और हम बोलते हैं कि वेपर्स बनेंगी और यह जो वेपर्स हैं यह फिर हम बोलते हैं कि इस वाल ना काफी असान होता है इसके अलावा हम बोलते हैं कि हमारा जो evaporation है ना उसका क्या होता है एक cooling effect होता है ठीक है ना क्यों during the process of evaporation the particles of liquid absorb energy या latent heat of vaporization from the surrounding to get converted to gasue state this absorption of energy from the surrounding make the surrounding cold होता क्या है कि जब evaporation होता है तो liquid की surface के उपा जो particles होते हैं उनको vapors में convert होना है ना तो उनको क्या करना पड़ेगा latent heat of vaporization को absorb करना पड़ेगा यह कहां से आएगी heat तो आसपास से ही आएगी तो आसपास से heat को absorb करने के कारण जो water particles है या जो liquid की particles है at the surface वो उड़ जाएंगे भाप में बन जाएंगे जिसके कारण सराउंडिंग से energy ले ली गई है heat energy ले ली गई है तो surrounding क्या हो जाएगी ठंडी हो जाएगी similarly जब हमको पसीना वगरा आता है तो पसीना आने के बाद गर्मी लगना थोड़ी कम हो जाती है in fact पसीना आने के बाद हमको लगता है कि थंड़ा का आगे थंड़ा क्यों आई है क्योंकि जब भूख पसीना आता है पसीना हम बोलते हैं कि हमारी स्किन पर आ गया अब यह जो पसीना ही क्या होगा उड़ेगा भाप में या अपनी वेपर्स हम बोते हैं कि change होगा कैसे होगा तो हमारी skin में आसपास की skin में जो भी heat energy होगी ना उस heat energy को absorb करके पसीना अपनी vapors पे change होगा तो क्योंगी हमारी skin की क्या हो चुकी है heat energy कम हो चुकी है absorb हो चुकी है इसका मतलब क्या हम पे एक cooling effect आने वाला है